हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। तो देखिए दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है, बहुत ही खास है, बहुत ही प्यारी होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो का टॉपिक है कि आपके नियति में करोड़पति बनना लिखा है। तो यह आज हम आपको बताएंगे। प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में राधे राधे जरूर लिखें। देखिए स्क्रीन पर आपको दो मोहरे दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट देखिए थोड़ा सा गोल्डन कलर में है, सेकंड ब्लैक में है। तो इन दोनों में से जो भी आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, जो भी आपको अच्छी लग रही हो, जिसमें आपको इंटरेस्ट आ रहा हो, जो आपको पसंद हो, उसे चूज़ कर लें। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या कह रहे हैं यूनिवर्स और क्या कह रहे हैं Tarot कार्ड आपके लिए, आखिर क्या चल रहा है आपके दिमाग में, नियति क्या कह रही है। चलिए देखिए, फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज़ करा उनके लिए देख लेते हैं नियति में क्या लिखा है, करोड़पति बनना लिखा है या नहीं, क्या कह रही है आपकी किस्मत, आखिर क्या कहना चाहता है नंबर वन। तो पहला नंबर जिसने भी चूज़ करा है, आपकी नियति में करोड़पति बनना लिखा है, ज़रूर लिखा है। आपको सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं, क्योंकि आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, आपकी सोच बहुत अच्छी है। आप जो सोचते हैं वो आपको मिल जाता है, जिस चीज़ की चाह रहती है वो चीज़ आपको ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आपकी थिंकिंग बहुत अच्छी है। आप सबके लिए अच्छा सोचते हैं, आपके मन में दया भाव बहुत है। और इसके साथ ही एक चीज़ और बोलना चाहूँगी दोस्तों, थोड़ा सा लालच आपके मन में आ जाता है जो कई बार आपके लिए परेशानी का कारण बनता है। ये लालच इस तरह का रहता है कि आप हमेशा ये चाहते हैं कि मेरी थाली में घी ज़्यादा नज़र आए। आप हमेशा दूसरों से बेस्ट दिखने की कोशिश करते हैं, आप हमेशा लोगों से कंपैरिजन करने की कोशिश करते हैं, आप हमेशा ये सोचते हैं कि मैं सबसे बेस्ट हूँ, सबसे आगे हूँ, सबसे अच्छा हूँ। आप कभी भी तो नंबर वन जिन्होंने भी चूज़ करा है, बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छा समय आने वाला है। तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें, इस समय का अच्छे से सदुपयोग करें, इस समय के बारे में समझें। कुछ चीज़ों का विशेष आपको ध्यान रखना है, कुछ चीज़ें बहुत ही सावधानी रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में होगी, लेकिन आपको संभल कर रहना होगा। देखिए सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि नज़दीकी रिश्तों के गिले शिकवे दूर करने की कोशिश जो आप करेंगे उसमें आप गलत साबित होंगे, इसलिए कोशिश करें कि जैसा चल रहा है वैसा चलने दें। नया काम शुरू करने के लिए अभी समय अनुकूल दिख रहा है। मेहनत और कोशिश के बहुत अच्छे नतीजे आपको मिलने वाले हैं। विवाह योग्य लोगों को खुशखबरी मिलने वाली है। इसी के साथ स्थिति जो है धैर्य और संयम रखकर सुधारी जा सकती है। बिजनेस के काम बहुत व्यवस्थित होने वाले हैं। बहुत बड़ा ऑर्डर मिलेगा जो फायदेमंद रहेगा। लापरवाही नहीं करनी है।
सकारात्मक विचार विमर्श रहेगा। लंबे समय से चल रहे तनाव से भी राहत मिलेगी। काम करने से पहले उसके पॉजिटिव और नेगेटिव हिस्सों पर सोच विचार जरूर करें। सफलता मिलनी तय है। जमीन की खरीद बिक्री करना चाहते हैं तो उससे जुड़े कामों में ज़्यादा फायदे की उम्मीद ना रखें। ज़्यादा पानी की चाह में नुकसान हो सकता है। व्यवहार को सौम्य रखें। परेशानी वाला समय जल्द बीत जाएगा। बिजनेस बढ़ाने की योजनाओं पर काम करने के लिए भी समय बहुत अच्छा है। सरकारी कामों से संबंधित किसी भी दस्तावेज पर बिना पढ़े लिखे हस्ताक्षर ना करें। फायदेमंद दिन रहेगा। प्रॉपर्टी विवाद चल रहा है तो उसे सुलझाने के लिए समय अच्छा है। आपको मेहनत के अच्छे नतीजे मिलेंगे। स्टूडेंट्स को पढ़ाई और करियर में आ रही परेशानियों से राहत मिलने के योग हैं। भविष्य की योजनाएँ बनाते समय अपने फैसलों को ही तवज्जो दें। दूसरों की बातों में आने से परेशानी होगी। इस बात का ध्यान रखें कि कुछ परेशानी आएगी लेकिन आप अपनी चतुराई से सॉल्व कर लेंगे। बहुत अच्छा समय चल रहा है, बहुत ही बेहतरीन समय आपकी लाइफ में आने वाला है, बहुत ही अच्छा दिन आपके शुरू होने वाले हैं। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें, रिलैक्स होकर के अपनी लाइफ को एंजॉय करें, अच्छे से फ्रीडम रहें और इतना ध्यान रखें कि जीवन में जो होता है अच्छे के लिए होता है। हमेशा लाइफ को एंजॉय करते रहें और अपने आप को भी थोड़ा सा टेंशन फ्री रखने की आदत आपको डालनी होगी। इसके साथ ही आपको ये भी समझना होगा कि जीवन में हमेशा हमें मेहनत करती रहना है। मेहनत करते रहने से ही हमें लाइफ में हमेशा अच्छे सॉल्यूशन मिलेंगे। और देखिए, कोई भी व्यक्ति मुश्किल में हो तो उसे उपदेश देने से बेहतर है कि आप उसकी छोटी सी मदद कर दें। देखिए, समस्याओं का आना जाना तो जीवन में लगा रहता है। कई बार ऐसी स्थितियां भी बन जाती हैं जब हमें किसी की मदद की ज़रूरत होती है। मदद से हमारी समस्याएं तो दूर हो जाती है, लेकिन मदद करने वाले व्यक्ति का एहसान हमेशा का हो जाता है। इसलिए आप किसी की मदद लेने से पहले सोच विचार कर लें। किसी भी दुष्ट इंसान से मदद लें, मदद नहीं लेना चाहिए, वरना भविष्य में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। क्योंकि ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा एहसान जताते हैं, बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते हैं, बहुत ज़्यादा दिखावा करते हैं, ऐसे लोगों से हमें कभी भी मदद नहीं लेनी चाहिए। मुसीबत के समय हम किसी की भी मदद स्वीकार कर लेते हैं, लेकिन ध्यान रखें कभी भी दुष्ट इंसान की मदद नहीं स्वीकारें। किसी की मदद करना और फिर दूसरों के अपनी जो मदद है उसके बारे में बताना, इसका अर्थ ये है कि वो दुष्ट इंसान है, उससे मदद आपको नहीं लेनी। आप ज़रूर करोड़पति बनेंगे, बस विश्वास रखें। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है तो आपके लिए यही कहना चाहेंगे कि दोस्तों आपके ज़िंदगी में बहुत अच्छा समय आने वाला है। बहुत जल्दी आप अपने लाइफ में एक नया प्लेटफॉर्म पालेंगे, बहुत जल्दी आपको अचीवमेंट मिलने वाली है, बहुत जल्दी आप अपने ज़िंदगी में एक नया रंग आपको देखने को मिलेगा, एक व्यक्ति आपके ज़िंदगी में आएगा जो पूरी तरह से आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। मतलब बहुत अच्छा समय आने वाला है, तो बिल्कुल टेंशन ना लें, लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय करें। और दुनिया के सभी ज़रूरतमंद लोगों की तो हम मदद नहीं कर सकते, लेकिन जो लोग हमारे आसपास हैं उनकी मदद ज़रूर करें। कई लोग एक साथ मिलकर अगर सकारात्मक सोच के साथ काम करेंगे तो वो काम सफल ज़रूर होगा। टीम में मतभेद होगा तो छोटा सा काम भी हमें मुश्किल लगेगा। तो सबसे पहले बहुत अच्छा समय चल रहा है, बहुत महत्वपूर्ण समय चल रहा है आपके जीवन का, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। तो बिल्कुल टेंशन फ्री रहें, रिलैक्स रहें, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। लाइफ को रिलैक्स रह करके अपने प्रेजेंट को एंजॉय करना है। बहुत ज़्यादा पास्ट का टेंशन नहीं लेना, बहुत ज़्यादा फ्यूचर का टेंशन नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। सोचे भी तो पॉजिटिव थॉट रखें, जितना पॉजिटिव थॉट रखेंगे तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और यह भी ध्यान रखें दोस्तों कि धर्म के जुड़े रहें आप, धर्म से आप नियमित अपनी दिनचर्या में परिवर्तन लाएं। जितना आप धर्म से जुड़े रहेंगे उतनी आपके जीवन में सक्सेस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, उतनी जल्दी आप लाइफ में आगे बढ़ते हैं। तो हमेशा ज़िंदगी में एक बात ध्यान रखें कि अगर सक्सेस होना है तो धर्म से जुड़ना होगा, और धर्म से जुड़ने के लिए हमें जीवन में बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, बहुत कुछ समझने की ज़रूरत है। जब तक हम जीवन को समझेंगे नहीं तब तक हम जीवन को जानेंगे नहीं, तब तक हम जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ठोकरें खानी होगी, हमें अनुभव लेना होगा, हमें एक्सपीरियंस आएगा, उसके बाद ही हम लाइफ को अच्छे से अचीव कर पाएंगे। देखिए, सबसे पहले लाइफ में जो सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है दोस्तों, वो यही दिक्कत आती है कि हम जीवन को अच्छे से समझ नहीं पाते, हम अपनी लाइफ को समझ नहीं पाते, हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं, हम बहुत ज़्यादा समझते हैं, जिस वजह से हम बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं। आ, हम नेगेटिव थॉट्स हमारी बहुत ज़्यादा, जिस वजह से भी हमें प्रॉब्लम आती है। तो थोड़ा सा नेगेटिव थॉट का भी आपको ध्यान रखना होगा। जीवन में एक सिद्धांत आपको रखना है कि हमेशा सबकी मदद करें, सबके लिए सबके साथ रह कर के सोचते हुए आपको जीवन में आगे बढ़ना है। कभी भी ये नहीं सोचे कि यार ये कैसे हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ये इसकी वजह से हो गया, ये उसकी वजह से, किसी को ब्लेम नहीं करना। अगर आपके साथ कोई डिफ़िकल्ट कंडीशन क्रिएट हो रही है तो उसके लिए किसी को ब्लेम नहीं करना है। अपने कर्मों का बोलें, कर्मों पर विश्वास करें, जो होता है अच्छे के लिए होता है ये सोचें और जीवन में हमेशा आगे बढ़े। देखिए, कभी भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आप अगर जीवन में एक जैसी स्थिरता में चलते रहेंगे। अगर आप सोचते रहेंगे हमेशा जीवन में जो होता है अच्छे के लिए होता है, जो होगा अच्छे के लिए होगा, तो लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है। तो बिल्कुल टेंशन ना लें, सब कुछ रिलैक्स रहें, टेंशन फ्री रहें, हमेशा एंजॉय करें, हर एक पल मूल्यवान होता है, उस पल को आप एंजॉय करें, अपने परिवार के साथ समय बिता, अपने परिवार के साथ अपने पलों को एंजॉय करें। और इतना ध्यान रखें कि जीवन में जितना रिस्क लेना चाहते हैं उतना रिस्क लें, उसके अच्छे बुरे पहलुओं को समझो और फिर जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करें। जब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे, जब तक आप रिस्क नहीं लेंगे, तब तक आप जीवन में सफलता हासिल नहीं कर पाएंगे। अगर सफलता हासिल करनी है तो दोस्तों रिस्क लेना बहुत ज़रूरी है। और रिस्क आजकल हर सेक्टर में हो चुका है, हर कदम पर रिस्क हो चुका है, तो रिस्क हमें लेना ही पड़ेगा। तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। बहुत जल्दी नियति में करोड़पति बनना लिखा है, बनेंगे, लेकिन फ़िलहाल आपको कुछ चेंजेस अपने आप में लाने होंगे जो बहुत ज़रूरी हैं। तो वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।